आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PU kitchen में। आज मैं बनाऊंगी palak ke pakode, जो कि बहुत ही इजी तरीके से बहुत ही जल्द बनके तैयार हो जाता है और बहुत ही क्रिस्पी होता है। तो चलते हैं रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं पालक के पत्ते ले ली हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं बेसन ले ली हूँ। एक कटोरी यहाँ पर मैं बेसन ले ली हूँ और उसमें दो चम्मच चावल का आटा डाल दे रही हूँ। इससे पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे। और यहाँ पर मैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग तीखा कर सकते हैं। और एक चम्मच जीरा डाल दी हूँ और आधा चम्मच अजवाइन डाल दी हूँ। अजवाइन से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पर मैं स्वाद के अकॉर्डिंग नमक ले रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार करूँगी। इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालकर घोल तैयार करना है, हमें इकट्ठे पानी को नहीं डालना है। हमें इसको कंटिन्यू चलाते रहना है इसमें और पानी डालते रहना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े। और आप देख सकते हैं ये बैटर बनके तैयार है। और यहाँ पर मैं कढ़ाई ले ली हूँ, कढ़ाई में तेल डाल दी हूँ। तेल को हमें गरम कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। और यहाँ पर मैं पालक के पत्ते ले रही हूँ। और इस बैटर में हमें पालक को अच्छे से डुबा लेना है, अच्छे से बेसन को हमें कोटिंग कर लेना है। और आप भी इस नए तरीके से palak ke pakode ज़रूर बनाइए। तो आप देख सकते हैं तेल गरम हो गया है और इस तरीके से मैं पालक को इस तेल में डाल दी हूँ। और इसको हमें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। अब मैं इसको पलट दूंगी और दूसरी तरफ भी अच्छे से फ्राई करूंगी। हमें इसको चलाते रहना है ताकि ये अच्छे से पक जाए।
हमें इसको उलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेना है। और आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। हमें इसको थोड़ा और पकाना है। और आप देख सकते हैं ये फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसको निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं ये पकौड़े पक गए हैं। और इसी तरीके से मैं सारे पकौड़ों को बना लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये हमारा palak ke pakode बनके तैयार है। और आप भी इस तरह से palak ke pakode ज़रूर बनाइए। ये बहुत ही crispy pakode हैं। और video अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।